माननीय प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र, घर पे रहो, स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनो और जिम्मेदार बनाओ से शुरू कर रहा हूं। लॉकडाउन के दो सप्ताह के इस तीसरे चरण के संदर्भ में केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा दी गई गाइडलाइन का पालन करवाया जा रहा है। इस संदर्भ में पुलिस विभाग की तरह हमें और सतर्क नागरिक की तरह राज्य के सभी नागरिकों को दो बातों का खास ध्यान रखना है। इसमें पहली बात है, शाम को सात से सुबह के सात बजे तक आवाजाही के प्रतिबंध का सख्त अमल। रेड, ऑरेंज और ग्रीन जोन में इस समय आवश्यक सेवाओं के अलावा सभी प्रवृत्ति बंद रहेंगे। पुलिस को भी इस बात का सख्त अमल करवाने की सूचना दी गई है। इसलिए सभी चेक पोस्ट पर पुलिस द्वारा रोड ब्लॉक करके सख्त चेकिंग की जा रही है। जिन लोगों को इस समय में आवाजाही की अनुमति है, मात्र उनको ही दिया जाएगा। दूसरे महत्व की बात है सीनियर सिटीजन्स की सुरक्षा। सरकार की गाइडलाइन में यह स्पष्ट बताया गया है कि गंभीर बीमारी या स्वास्थ्य संबंधित तकलीफों वाले वयस्क लोग, सगर्भा महिलाएं और बच्चे घर पे ही रहें और अनिवार्य न हो तब तक बाहर न निकलें। इसलिए सगर्भा महिलाएं, बच्चे और वयस्क हो सके उतना आइसोलेटेड रहें, इसका आयोजन सबको मिलके करना चाहिए। पुलिस के पुलिस इन दोनों बातों का पालन कराने का पूरा ध्यान देगी, लेकिन समाज के हेतु आपको भी जिम्मेदार नागरिक बन के इन दोनों बातों का पालन करना होगा, ऐसी मेरी मीडिया के माध्यम से सभी से अपील है। जैसे कि पहले बताया है, रेड जोन और ख़ास करके रेड जोन में आए हुए कंटेनमेंट एरिया पे फोकस किया जा रहा है। लॉकडाउन को ज़्यादा और असरदार बनाने के लिए कंटेनमेंट एरिया के विस्तार में स्थानिक आगेवानों के सहयोग से आवाजाही घटाने और बाहर का कोई व्यक्ति कंटेनमेंट एरिया में प्रवेश ना करे, इसलिए माइक्रो मैनेजमेंट किया जा रहा है।
ऐसे विस्तारों के आसपास पुलिस के फिक्स पॉइंट पर वीडियोग्राफी द्वारा सख्त चेकिंग की जा रही है। राज्य में जहां ऑरेंज और ग्रीन जोन है, उन विस्तारों में कुछ शर्तों के अधीन वाहनों की आवाजाही की छूट दी जा रही है, लेकिन सभी प्रकार के जोन में पैसेंजर और प्राइवेट वाहनों की आंतर जिला आवाजाही पास या परमिट से ही हो सकेगी। कुछ लोग किसी भी प्रकार के पास के बगैर बिना एक जिले से दूसरे जिले में जाने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे सभी वाहन और लोगों को पुलिस के द्वारा रोका जाएगा। इस नियम में मालवाहक वाहन और आवश्यक सेवा से जुड़े हुए व्यक्ति के वाहनों का समावेश नहीं होता है। रत्न कलाकार जैसे लोग शहर के स्थानिक जिला मैजिस्ट्रेट के पास से पास लेके गांव जा रहे हैं। ऐसे लोगों को गांव में प्रवेश देने के बाद नियत समय के लिए क्वारंटाइन में रखा जाए। ये गांव के सरपंच और आज्ञावानों के द्वारा सुनिश्चित होनी चाहिए। क्वारंटाइन के चलते बाहर से आए किसी व्यक्ति में संक्रमण के अगर लक्षण दिखाई देते हैं तो हेल्थ विभाग के साथ मिलके इलाज की कार्रवाई भी तुरंत होनी चाहिए। अन्य राज्य के वतनी हों, वो अगर वतन जाना चाहते हैं, ऐसे लोगों को संबंधित राज्य में भेजने की व्यवस्था तेज गति से की जा रही है। लगभग सभी बड़े शहरों से ट्रेन की और बस की व्यवस्था हुई है और हो रही है। अन्य राज्य के वतनी जो अपना वतन जाना चाहते हैं, ऐसे लोगों के संबंधित राज्य से भेजने की व्यवस्था की गति बढ़ा दी गई है। लगभग सभी शहरों से ट्रेन और बस की व्यवस्था की गई है। यह व्यवस्था अमल में रहेगी और जो लोग अपने गांव जाना चाहते हैं उनके लिए भी जरूरी व्यवस्था की जाएगी। संख्या बहुत ज़्यादा होने के कारण इस प्रक्रिया में थोड़े दिन लग सकते हैं। इस समय प्रशासन को धीरजपूर्वक सहयोग देने और पुलिस तंत्र के साथ संघर्ष में न उतरे, ऐसी मेरी उनसे खास अपील है। तंत्र के साथ संघर्ष की बात नहीं होनी चाहिए और अगर हुई तो कानून का सख्त उपयोग करके पुलिस कार्रवाई करेगी। कल सूरत ग्राम्य जिले में पलसाना में पुलिस के साथ संघर्ष की घटना बनी थी, जिसमें पुलिस ने damage to public property act की कलम और आईपीसी 307, 120 बी और रायटिंग जैसे गंभीर कलमों के तहत गुना दर्ज करके 204 लोगों को हिरासत में लिया है।
मेरी अपील है कि जो लोग गांव जाने को इच्छुक हैं वो जेल में ना पहुंचे और शांति से अपने गांव पहुंचे, इसके लिए पुलिस को और व्यवस्था तंत्र को सहयोग दें। कल डिटेन किए गए वाहनों में से राज्य में कुल 8,365 वाहन मुक्त किए गए हैं। अब तक कुल एक लाख उन्नासी हजार पाँच सौ तीस वाहन मुक्त हुए हैं। सोसाइटी में लगे सीसीटीवी भी चेक किए जा रहे हैं। राज्य में ऐसे 21 गुना दाखिल हुए हैं और 15 लोगों को पकड़ा गया है। अब तक ऐसे कुल पाँच सौ सैंतालीस गुना में 815 लोगों को हिरासत में लिया गया है। जब तक लॉकडाउन अमल में है तब तक पुलिस के द्वारा निरंतर ड्रोन, सीसीटीवी और एएनपीआर के माध्यम से नज़र रखी जा रही है और जहां लॉकडाउन के उल्लंघन की घटना ध्यान पे आती है वहां कानूनी कार्रवाई की जा रही है। राज्य में कल ड्रोन की मदद से कुल 136 गुना दर्ज हुए हैं। अब तक ऐसे कुल 11,200 गुना दर्ज किए गए हैं और इनमें 21,163 लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर कल कुल सैतासी गुना दर्ज करके नवानवे लोगों को हिरासत में लिया गया है। अब तक ऐसे कुल दो हज़ार पाँच सौ उनहत्तर गुना संपूर्ण राज्य में दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे गुना में कुल तीन हज़ार छः सौ पिचहत्तर लोगों को हिरासत में लिया गया है। सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत खबर या अफवाह के तेरह गुना दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे छः सौ सत्तावन गुना में कुल एक हज़ार तीन सौ इकसठ लोगों को हिरासत में लिया गया है। कल सोशल मीडिया द्वारा अफवाह फैलाने पर पुलिस के द्वारा पंद्रह अकाउंट बंद किए गए हैं। अब तक कुल 611 अकाउंट पुलिस के द्वारा बंद कराए गए हैं। कल एएनपीआर एनालिसिस के द्वारा सैंतालीस गुना और आज तक कुल एक हज़ार इकहत्तर गुना दर्ज किए गए हैं। कल वीडियोग्राफर के द्वारा की गई शूटिंग के आधार पर कुल एक सौ छियालीस गुना और आज तक कुल ऐसे दो हज़ार चार सौ आठ गुना दर्ज किए गए हैं। प्रहरी जैसे खास वाहनों की मदद से सड़सठ गुना और अब तक ऐसे कुल आठ सौ सत्ताईस गुना दर्ज किए जा चुके हैं।